Hello students, welcome to mind nurture. मैं हूं कृष्णा। कैसे हैं आप सब लोग? मस्त, बढ़िया। चलो स्टार्ट करते हैं आज हम लोग चैप्टर नंबर 15 reproductive system का नेक्स्ट लेक्चर, लेक्चर नंबर 2, जहां हम लोग पढ़ने वाले हैं gametogenesis, है ना। gametogenesis जिसके अंदर दो पार्ट आएंगे, spermatogenesis यानी कि फॉर्मेशन ऑफ स्पर्म और oogenesis फॉर्मेशन ऑफ ओवम। तो ध्यान रखना ये दोनों ही क्या है, गैमेट्स कहलाते हैं। गैमेट्स वर्ड क्लियर हो गया, ये दोनों ही क्या कहलाते हैं, गैमेट्स कहलाते हैं, ठीक है ना। इसीलिए इन दोनों प्रोसेस को एक कॉमन नाम दिया गया है gametogenesis. क्लियर? चलो आगे चलते हैं फटाफट। और देखो बेटा बहुत ध्यान से, कॉपी पेन चाहो तो लेके बैठ जाओ। ये reproductive system वाला चैप्टर ऐसा है, इसमें बहुत सारे टर्मिनोलॉजीज आएंगे, तो वो टर्म्स अगर क्लियर नहीं होंगे तो चीजें समझ में नहीं आएंगी, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं हम लोग। तो कह रहा है gametogenesis, the primary sex organ. Primary sex organ क्या होते हैं, फटाफट कमेंट करो। अगर पहला लेक्चर देख लिया है तो तुम्हें पता होगा प्राइमरी सेक्स ऑर्गन क्या, कौन कौन से, मेल में कौन सा, फीमेल कौन सा, फटाफट कमेंट करो। The primary sex organ, the testis in male and ovaries in female, बता भी दिया, <laughs> ठीक है, कमेंट करने की जरूरत ही नहीं है, ठीक है। प्राइमरी सेक्स ऑर्गन टेस्टिस होता है मेल में, ओवरी होता है फीमेल में, प्रोड्यूस गैमेट्स, ठीक है ना। गैमेट्स, स्पर्म और ओवम को गैमेट कहा जाता है, गैमेट, ठीक है ना। मेल के अंदर स्पर्म और फीमेल के अंदर ओवम, इनको क्या कहा जाता है, गैमेट्स कहा जाता है। By the process called gametogenesis, और जो प्रोसेस है इनके फॉर्मेशन को, कॉमन प्रोसेस का नाम क्या है, gametogenesis है। अब spermatogenesis और oogenesis, स्पर्म के फॉर्मेशन को spermatogenesis कहा गया है, ओवम के फॉर्मेशन को oogenesis कहा गया है। It is the spermatogenesis क्या है, it is the formation of sperm, है ना, एम गायब हो गया, from immature male germ cells spermatogonia. बेटा 1 मार्क्स क्वेश्चन मार्क कर लेंगे इसे। स्पर्मेटोगोनिया, मेल जर्म सेल जिससे स्पर्म बनता है उसको हम लोग क्या कहते हैं, स्पर्मेटोगोनिया कहते हैं। Now oogenesis, it is a formation of mature female gamete called oogenesis. यहां पर क्या है, मैच्योर फीमेल गैमेट्स का बनना oogenesis कहलाता है। शुरुआत करेंगे spermatogenesis से। नाउ अब सेमनिफेरस ट्यूब्यूल, अब ये मत कहना सर ये क्या होता है, पढ़ा चुका हूं अच्छे से। सेमनिफेरस ट्यूब्यूल्स, उसके अंदर लाइनिंग वगैरह सब दिमाग में होना चाहिए, नहीं याद है तो उसका स्ट्रक्चर सामने रखो फिर देखो। The seminiferous tubules contain two types of cell, उसके अंदर दो टाइप के सेल्स होते हैं, spermatogenic cells, the sperm forming cells and sustentacular cells और सर्टोली सेल्स। याद आया सर्टोली सेल्स, ठीक है ना। और एक होता है स्पर्मेटोजेनिक जेनेटिक सेल जिसे हम लोग जर्म सेल भी कह देते हैं, है ना, जो कि स्पर्म, अ, बनने में हेल्प करेंगे। तो दो टाइप के सेल पाए जाते हैं सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल्स के अंदर, जो मैंने कहा था कि हम लोग आगे डिस्कस करेंगे, याद आ गया होगा, ठीक है। तो एक है स्पर्मेटोजेनेटिक सेल, जेनिक सेल, ठीक है, जिससे स्पर्म बनते हैं यानी जर्म सेल्स कहते हैं, और दूसरा क्या है, सस्टेंटुकुलर, सस्टेंटाकुलर सेल्स और सर्टोली सेल्स, जो कि क्या करते हैं, जो स्पर्म बन जाते हैं उनको नरिशमेंट देने का काम करता है। विच हैव सेवरल फंक्शन, वैसे इसके कई सारे फंक्शंस होते हैं इन सपोर्टिंग spermatogenesis, ठीक है। मेन काम क्या है, नरिश, अ, नरिशमेंट का होता है इसका। लिख लेंगे, सर्टोली सेल्स का मेन काम क्या है, नरिशिंग का है, नरिश करता है, ठीक है। विच हैव सेवरल फंक्शन, कई सारे फंक्शन होते हैं, okay. Stem cells called spermatogonia, जो स्टेम सेल्स होते हैं यानी कि जर्म सेल्स जिनसे हमारे स्पर्म बनेंगे, उन सेल्स को हम लोग क्या बोल देते हैं, spermatogonia. Singular is spermatogonium, spermatogonia plural है और सिंगुलर क्या है, spermatogonium. Develop from primordial germ cells, ये कहां से बनते हैं, जो हमारे मेन प्राइमोर्डियल जर्म सेल्स, सबसे जो स्टार्टिंग के जर्म सेल्स होते हैं, या फिर हम यूं कह सकते हैं जो स्पर्मेटोजेनिक सेल्स होते हैं, ठीक है, वहां से हमारे क्या बनते हैं, स्पर्मेटोगोनिया बनते हैं। Okay, in human spermatogenesis take 65 से 75 डेज, जो spermatogenesis है 65 से 75 डेज लग जाते हैं इसको होने बनने में। It begins with the spermatogonia which contain the diploid 2 and number of chromosome. बेटा वेरी इंपॉर्टेंट, यहाँ पर ये चीज ध्यान रखेंगे, जो स्पर्मेटोगोनिया है फाइनली हम लोग शुरुआत यहीं से रखेंगे, बाकी ये सब भले याद ना रहे, स्पर्मेटो क्या कहते हैं प्राइमोर्डियल जर्म सेल्स, स्पर्मेटोजेनिक सेल्स भले याद ना रहे, स्पर्मेटोगोनिया से शुरुआत हो रही है, ठीक है। तो देखो यहाँ पे थोड़ा सा याद रखने के लिए मैंने बता दिया, टू एन, टू एन का मतलब नंबर ऑफ क्रोमोसोम डबल होता है यहाँ पर 46, ठीक है, थोड़ा सा ध्यान रखेंगे इसको, देखो बताता हूं मैं। Basement membrane of seminiferous tubule, जो सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल की जो सबसे नीचे की लेयर है ये, उसी से जुड़ा हुआ अंदर क्या होते हैं, सेल्स होते हैं, spermatogonia. Some spermatogonia remains as precursor stem cells, यानी कि जो स्पर्मेटोगोनिया थी उसमें क्या होती है, माइटोसिस होती है, और वो दो सेल में टूट जाता है, एक ऐसा का ऐसा ही रह जाता है भविष्य के लिए, और एक सेल, ठीक है ना, उसमें क्या होती है, कुछ प्रोसेस स्टार्ट होती है, उनके अंदर कुछ डिफरेंशिएशन चेंजेस आना स्टार्ट होते हैं। तो ध्यान रखना, स्पर्मेटोगोनियम सेल, इसका एक हिस्सा जब दो पार्ट में टूटता है, कुछ सेल ऐसे रह जाते हैं, भविष्य में ये फिर दो में टूटेगा, ठीक है ना, फिर एक, एक ऐसा ही रह जाएगा और एक आगे स्पर्म बना ले जाएगा, ठीक है ना। तो देखो स्पर्मेटोगोनियम के अंदर सबसे पहले क्या होती है, माइटोसिस होती है, ठीक है, एक सेल नॉर्मल रह गया, एक सेल डिफरेंशिएट हो जाएगा, आगे जाकर के स्पर्म बनने की प्रोसेस में जुड़ जाता है। डिफरेंशिएशन होकर के ये किसमें बदल जाता है, प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट। ये सीक्वेंस याद रखना बहुत जरूरी है। स्पर्मेटोगोनिया के बाद माइटोसिस होता है, ठीक है, माइटोसिस होने के बाद जो सेल बनता है, ठीक है, सम Spermatogonia pushed away from basement membrane, और इनको आगे धक्का लग जाता है। इन सेल्स के अंदर क्या हो रहा है, डिफरेंशिएशन होता है और कैसे बदल जा रहे हैं, प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट। ये अभी भी कैसा है, टू एन। यहां से क्वेश्चन आने की संभावना है कि बताओ ये टू एन है कि एन है। अब इस प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट्स के अंदर बेटा क्या होता है, पहली बार क्या हो रही है, मियोसिस हो रही है। पहली बार क्या हो रही है, मियोसिस वन। क्या मियोसिस वन और टू याद है? मियोसिस साइकिल आती है, नहीं आती तो बेटा थोड़ा सा याद करना पड़ेगा, देखना पड़ेगा। मियोसिस जो है सेल डिवीजन की साइकिल होती है जिसमें नंबर ऑफ क्रोमोसोम आधे हो जाते हैं। दो फेजेस होते हैं मियोसिस वन में, नंबर ऑफ क्रोमोसोम एन और एन आधे हो जाएंगे और अगले में फिर ये डबल हो जाते हैं, यानी दो के कितने हो गए, चार, वन टू थ्री और फोर, तो टोटल चार स्पर्म बनते हैं एक स्पर्मेटोगोनिया से। ठीक है, मियोसिस वन होता है प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट, फिर यहां से क्या बनता है, सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट। तो ध्यान रखना बेटा, जो सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट है यहां पर नंबर ऑफ क्रोमोसोम क्या हो चुके हैं, एन हो चुके हैं। नंबर ऑफ क्रोमोसोम क्या हो गए हैं, N. Each chromosome has two chromatid, ठीक है ना, तो उसकी जरूरत नहीं है यहाँ पे, केवल क्या ध्यान रखना है, प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट, ठीक है, और ये सब छोड़ देना, ये थोड़ा डिटेल हो जाएगा, ये सब लिखने की जरूरत नहीं है। इसके अंदर मियोसिस हो रही है, वो सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट में बदल जा रहा है, नंबर ऑफ क्रोमोसोम एन हो गए हैं, फिर इसके अंदर मियोसिस टू हो जा रही है, एक एक सेल दो दो में टूट जा रहा है, याला सेल दो में टूट गया, याला सेल दो में टूट गया, टोटल कितने बने, फोर बन गए ये, ठीक है। अब ये जो बन-, सेल्स बन के तैयार हो गए, इनमें अभी ना हेड है ना टेल है ना कुछ है, इनको हम लोग क्या बोलते हैं, स्पर्मेटोजोआ, है ना, स्पर्मेटोजोआ कहते हैं। इनके अंदर अभी हेड टेल वगैरह कुछ नहीं है। फिर एक प्रोसेस होती है बेटा स्पर्मिएशन, और उस स्पर्मियोजेनेसिस कह लो या स्पर्मिएशन, स्पर्मियोजेनेसिस कहते हैं उसको, ठीक है। इनके अंदर स्पर्मेटोजोआ के अंदर एक प्रोसेस होती है स्पर्मियोजेनेसिस, और फाइनली ये सेल इस तरीके से लंबे लंबे प्रॉपर स्पर्म में कन्वर्ट हो जाते हैं। बात समझ में आ रही है? और ये सब कहां मौजूद हैं, ल्यूमन ऑफ सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल, यानी कि यहां पर क्या कैविटी है सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल की, वहां पर ये स्पर्म बनके तैयार हो गया है। तो ऐसे थोड़ा डिफिकल्ट लगेगा, सिंपल तरीका बताऊं मैं, ये याद करोगे, ठीक है। टू एन स्पर्मेटोगोनिया या singular spermatogonium present inside wall of seminiferous tubule, seminiferous tubule के अंदर की तरफ मौजूद होते हैं। इनके अंदर क्या होता है, माइटोसिस हुई और डिफरेंशिएशन हुए, ये दोनों स्टेप मैंने यहां पर साथ में कर दिए, ठीक है। पहले क्या हुई माइटोसिस और फिर क्या हुआ डिफरेंशिएशन, ठीक है। तो याद करना आसान हो गया, माइटोसिस होती है और डिफरेंशिएशन होता है, और ये किसमें बदल गए, प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट्स में। उनका नंबर कितना है, टू एन है। प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट्स में फर्स्ट टाइम क्या हो रहा है, मियोटिक डिवीजन होता है, जिसको हम रिडक्शन डिवीजन भी कहते हैं। रिडक्शन मतलब टू एन से किसमें बदल गया, एन और एन में। तो टू सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट, 23 क्रोमोसोम रहेगा यहां पर। यहां पे क्रोमोसोम नंबर कितना है? 46, ठीक है, नंबर कितना रह गया? एन, टू सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट्स, ठीक है, डायग्राम से कंपेयर करोगे टू सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट्स, ठीक है। फिर इनके अंदर सेकंड मियोटिक डिवीजन होता है या ऑर्डिनरी माइटोसिस कह सकते हैं, जो जनरल साधारण माइटोसिस होती है, और ये 2 से 4 इक्वल हैप्लॉइड स्पर्माटिड्स में बदल जाते हैं। किसमें बदल गए? स्पर्माटिड्स, और इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, ठीक है, किसमें बदल गए ये? स्पर्माटिड्स। और फिर हो रही है हमारी, ओके, स्पर्माटिड्स में बदल गए हैं, देन <coughs> स्पर्मियोजेनेसिस होती है, और फाइनली हमारा क्या बन जा रहा है? स्पर्मेटोजोआ या स्पर्म बन जा रहा है, जो एमडेड होता है। एमडेड मतलब धस जाता है जाकर के किसमें? सर्टोली सेल्स में। तो यहां पर एक्चुअली थोड़ा सा स्पर्माटिड और स्पर्मियोजेनेसिस, ये प्रोसेस थोड़ी सी यहां पे हमें लगता है स्पर्माटिड्स और दीज, अच्छा ठीक है, ऊपर वाला नाम है ना, ठीक है, स्पर्माटिड्स ये है, स्पर्मेटोजोआ ये है, ठीक है ना बेटा। तो स्पर्माटिड्स यहां पर ये थोड़ा सा नेमिंग गड़बड़ हो गई थी। दीज आर सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट्स, ये स्पर्माटिड्स हैं, ये स्पर्मेटोजोआ है, सही है वो। तो स्पर्माटिड्स बनते हैं, उनके अंदर स्पर्मियोजेनेसिस होती है, फाइनली स्पर्मेटोजोआ जिनको हम स्पर्म्स कहते हैं, और ये एमडेड धस जाते हैं जाके सर्टोली सेल्स में, वहां से नरिशमेंट वगैरह लेते रहते हैं जब तक कि ये फाइनली बाहर ना आ जाएं। अब जो स्पर्मियोजेनेसिस है ये प्रोसेस अलग से पूछी जा सकती है। तो क्या होती है ये प्रोसेस, आओ देखें जरा। The final stage of spermatogenesis is spermiogenesis, जो आखिरी स्टेज होती है। तो बेटा ध्यान रखना, इसको प्रिंसिपल बता दूं मैं, ये चार्ट भी अगर बना के आ जाओगे पर्याप्त है, कुछ समझाने की जरूरत नहीं है, किसके बाद क्या हो रहा है, अपने आप सारी चीजें ये अपने आप में एक्सप्लेन कर रहा है ये, ठीक है। जिनको चार्ट नहीं बनाना है थोड़ा सा डायग्रामेटिकली समझा सकता है ये, ठीक है, डायग्राम से समझा सकते हो, वही सारी चीजें हैं बस। ओके, आगे आते हैं। तो लास्ट स्टेज का क्वेश्चन अलग से 2 या 3 नंबर में आ सकता है। स्पर्मियोजेनेसिस यहाँ पे हो क्या रहा है, the final stage of spermatogenesis is spermiogenesis. जो फाइनल स्टेज होती है उसको हम स्पर्मियोजेनेसिस कहते हैं। It is the development of haploid spermatid into sperm. जो स्पर्माटिड्स हैं उनका किसमें बदलता है, ये स्पर्म बदलता है इस स्टेज में। नो सेल डिवीजन, यहां पर कोई भी सेल डिवीजन नहीं होती है, ठीक है। Each spermatid becomes a single sperm cell, और डेवलप होकर के सारे के सारे जो स्पर्माटिड्स हैं वो किसमें बदल जाते हैं, स्पर्म में कन्वर्ट हो जाते हैं। आगे आते हैं, ड्यूरिंग दिस प्रोसेस, इस प्रोसेस के दौरान स्फेरिकल स्पर्माटिड्स, स्फेरिकल स्पर्माटिड्स देख लो ना, गोल गोल हैं ये, ये कैसे हैं, गोल गोल हैं। Spherical spermatids transform into elongated, मतलब लंबे, स्लेंडर, हल्का सा घुमावदार स्पर्म, ठीक है ना, स्लेंडर लंबे घुमावदार, स्लेंडर लंबे इलोंगेटेड स्पर्म में ये कन्वर्ट हो गए हैं, ठीक है। Finally sperms are released from their connections to sustentacular cells. Finally वो अपने जहां पे लगे होते हैं वहां से निकल करके Their connection to, ठीक है, finally sperms are release from their connection to sustentacular cell यानी कि Sertoli cells, an event known as spermiation, ठीक है ना। Sperm then enter the lumen of the seminiferous tubules. अब लास्ट में क्या होता है, जो स्पर्म्स है उस सर्टोली सेल से निकल के बाहर आ जाते हैं और उस ल्यूमेन में जो कैविटी वहां पे आ जाते हैं, और इस प्रोसेस को हम लोग क्या कहते हैं, स्पर्मिएशन कहते हैं, ठीक है ना। Fluid secreted by Sertoli cells push sperm along their way. जो फ्लूइड सर्टोली सेल जो बहुत सारा लिक्विड से छोड़ता है वो स्पर्म को आगे धक्का मारता है और उनको आगे ढकेलता है towards the duct of the testis, जो डक्ट्स हैं रेटे टेस्टिस वगैरह उसकी तरफ ढकेलता है। क्यों? क्योंकि at this point sperms are not yet able to swim. यहां पर स्पर्म अभी भी स्विम करने के लायक नहीं हुए, खुद से तैर नहीं सकते, तो इसलिए उनको धक्का मारा जाता है। खैर वो कहानी आगे की बात की होगी। तो हमारा ये spermatogenesis पूरा होता है और स्पर्मियोजेनेसिस बेटा दो से तीन नंबर में अलग से आ सकता है क्वेश्चन, तो ध्यान रखेंगे इसका। वैसे ज्यादा इंपॉर्टेंट हमारे पास ये वाला पार्ट है, ठीक है, तीन नंबर के हिसाब से। क्लियर है, बात क्लियर हो गई। आगे आते हैं स्ट्रक्चर ऑफ स्पर्म। तो स्ट्रक्चर ऑफ स्पर्म की बात करें तो हम लोग देख सकते हैं यहां पर एक स्ट्रक्चर स्पर्म का, जो तुम्हें पसंद हो या अगर पहले से कोई आता है तो अच्छी बात है। ये क्या होता है, इसका हेड होता है, इसके ऊपर क्या होता है, ये लेयर जो है मोटी मोटी दिख रही है, ये, ये एक्रोसोम होता है। एक्रोसोम क्या होता है, जब हम पढ़ेंगे फर्टिलाइजेशन वगैरह तो वहां देखेंगे एक्रोसोम ना ओवम को पेनिट्रेट करने, उसको छेदने में हेल्प करता है। ये बीच में न्यूक्लियस मौजूद है, ऊपर प्लाज्मा मेम्ब्रेन मौजूद है, ये यहाँ पर सेंट्रियोल होता है, ये इसका नेक वाला मिड कनेक्टिंग पीस होता है, इसको नेक भी बोल देते हैं, ये वाला पार्ट हेड होता है, इसको हम लोग नेक बोल देते हैं। यहाँ पर ये माइटोकॉन्ड्रिया लगे हुए हैं, ये माइटोकॉन्ड्रियाज हैं, ये टर्मिनल डिस्क होती है, फिर एक टेल होती है लंबी सी जिसका ये होता है एक्सियल फिलामेंट, यहाँ से लेके यहाँ तक, और ये आखिरी में इसको हम कहते हैं एंड पीस। तो ये डायग्राम इंपॉर्टेंट है, स्ट्रक्चर ऑफ स्पर्म आ सकता है तो ध्यान रखेंगे। अच्छा देखो ये साइड व्यू है, ठीक है ना। अगर हम इसी को यानी कि देखो ये ऐसा है ना, ये जैसे मेरा ये हाथ है, अभी इसको मैं अगर ऐसा देखूं तो ये चपटा नजर आएगा, तो वो ये ऐसा ही होता है। अभी हम लोग इसको ऐसा देख रहे हैं ना, इस साइड से देख रहे थे, अब जैसे घुमा दिया तो इसका शेप कुछ ऐसा नजर नि-, निकल के आता है, ठीक है ना। तो इसका शेप कई बार तुम लोग डायग्राम में ऐसा भी देखोगे। ये फ्रंट व्यू है, ये साइड व्यू है, फ्रंट व्यू साइड व्यू, ठीक है ना, इस टाइप से है। ये चीजें सारी वही हैं, सिर्फ दिखाया कि अगर इस टाइप का शेप दिख रहा है, कुछ बच्चे सोचेंगे सर ये गोल कैसे हो गया, हमने तो गोल कभी देखा ही नहीं। तो बेटा गोल, मैंने कहा जैसे हाथ है गोल दिख रहा है, ऐसे देखोगे चपटा दिखाई देगा, तो वही चीज है। इसको अगर यहां से देखोगे तो गोल ही दिखाई पड़ेगा, साइड में आके देखोगे तो कुछ ऐसा होता है। क्लियर है? ओके, इतना डिटेल में जाने की जरूरत नहीं है, ये वाला स्ट्रक्चर बना के आ जाओगे चल जाएगा। अब थोड़ा सा हम लोग इसके स्ट्रक्चर के बारे में बात कर लें।
It contains head, neck, middle piece and tail. वही जो कहानी यहाँ पे मौजूद है, head, neck, middle piece, tail और एंड पीस, ठीक है ना। हेड कंटेन हैप्लॉइड न्यूक्लियस, ये जो न्यूक्लियस होता है हैप्लॉइड, हैप्लॉइड मतलब एन, हैप्लॉइड मतलब एन, एन और टू एन आई थिंक उम्मीद कर रहा हूं जान गए होंगे एन और टू एन क्या होता है, नंबर ऑफ क्रोमोसोम को रिप्रेजेंट करता है, ठीक है। And anterior portion covered by a cap like structure is acrosome. जो एंटीरियर पोर्शन है जो कैप की तरह कवर्ड है, इसको हम लोग क्या बोलते हैं, एक्रोसोम कहते हैं। एक्रोसोम के अंदर एक एंजाइम पाया जाता है, ठीक है। Acrosome filled with enzyme which help in penetrating the ovum by dissolving outer layer of ovum. इसके अंदर एक एंजाइम पाया जाता है, लाइसोसोम या कौन सा है अभी याद नहीं आ रहा, खैर हम लोग पढ़ेंगे वहां पर जब आएगा। तो ये क्वेश्चन तुम्हारे पास ध्यान रखना कि एक्रोसोम के अंदर एक एंजाइम्स होते हैं, वो एंजाइम्स क्या करते हैं, ओवम की जो सबसे ऊपर की लेयर होती है ना उसको पेनिट्रेट करके अंदर घुसने में हेल्प करता है। Middle piece contain mitochondria which produce energy, ये पॉइंट इंपॉर्टेंट है। जो ये टेल है, टेल को मोशन करने के लिए क्या चाहिए, एनर्जी चाहिए। वो एनर्जी कहां से आती है, माइटोकॉन्ड्रिया से आती है, ठीक है, जिसकी वजह से स्पर्म की मोटिलिटी, स्पर्म चल सकता है, तैर सकता है। Human male ejaculate about, ejaculate words clear है, इजैकुलेट अबाउट 200 से 300 मिलियन स्पर्म ड्यूरिंग कॉइटस। एक कॉइटस के टाइम पर वो लगभग 200 से 300 मिलियन स्पर्म रिलीज करता है। For normal fertility at least 60% sperm must be normal shape and size. अगर आप चाहते हैं कोई कपल है, शादी हो गई है और वो बच्चा चाह रहे हैं, तो जो मेल ने स्पर्म निकाले हैं 200-300 मिलियन, उसमें कम से कम 60% स्पर्म उनका शेप साइज वगैरह सब सही होना चाहिए। And 40% of them must have vigorous motility. और इस 60% में से भी जो 40% है उसकी उनकी मोटिलिटी यानी कि बहुत तेज उनके अंदर चलने की क्षमता होनी चाहिए। सिक्रीशन ऑफ एपिडिडाइमिस, याद आ गया एपिडिडाइमिस, उसका जो सिक्रीशन होता है, वास डेफरेंस का जो सिक्रीशन होता है, सेमिनल वेसिकल का जो सिक्रीशन है, प्रोस्टेट का जो सिक्रीशन है, are essential for maturation and motility of sperm, ठीक है ना। फाइनली जो स्पर्म की मोटिलिटी है और उसका मैचुरेशन है, उसके लिए इनका सिक्रीशन जो लोग छोड़ते हैं, ठीक है, उसके मिक्स करके पड़ा हुआ है हम लोगों ने, वो जरूरी है। The seminal plasma along with the sperm called semen. Semen को हम लोग जान चुके हैं अच्छे से, तो यहाँ हमने एक्स्ट्रा बता दिया, कोई बात नहीं फिलहाल, ठीक है ना। तो ये हमारे पास क्या हो गया, स्पर्म का स्ट्रक्चर और थोड़ी सी बातें। तो ये क्वेश्चन भी बेटा तुम्हारा इंपॉर्टेंट है, कम से कम 3 नंबर के हिसाब से आने के लिए, ठीक है ना। 2 से 3 नंबर इसलिए बोलता हूँ, अगर पार्टीशन में आया, पार्ट करके define this and give the structure of sperm, इस तरीके से क्वेश्चन 2 नंबर में आ सकता है, ठीक है ना। तो स्ट्रक्चर ऑफ स्पर्म क्लियर हो गया। अब रोल ऑफ हार्मोन, जो spermatogenesis हो रही है वहां पे हार्मोन्स का क्या रोल है, वेरी इंपॉर्टेंट। तो इसको समझते हैं जरा हम लोग।
तो एट पवर्टी, पवर्टी मतलब जो एज होती है हमारी सिक्सटीन फोर्टीन, सिक्सटीन तो नहीं कहेंगे, लगभग बॉयज में होती है फोर्टीन, गर्ल्स में इलेवन टू थर्टीन मानी जाती है। जब स्पर्म बनना शुरू हो जाते हैं उसे पवर्टी कहा जाता है। G N R H, gonadotropin releasing hormone, ये बढ़ जाते हैं बॉडी के अंदर, और जब ये बढ़ते हैं तो बॉडी में फिर चेंजेस आना स्टार्ट होते हैं। मैंने बताया था ना एक बार लेक्चर में सुना होगा कि एक नौ दस साल के लड़का और लड़की को बाल काट के ऐसे खड़ा कर दो, ठीक है, आप उनको कपड़े पहना दीजिए और आप उसे पहचान नहीं सकते कि लड़का कौन है लड़की कौन है। लेकिन जैसी एज आती है तेरह चौदह साल की, बॉडी में चेंजेस आना स्टार्ट होते हैं, लड़कियां स्लिम रह जाती हैं, लड़के थोड़े चौड़े से हो जाते हैं, है ना, बॉडी में दाढ़ी मूछ आना स्टार्ट हो जाती है, तो ये तमाम चेंजेस आते हैं। तो पवर्टी पे गोनाडोट्रोपिन रिलीजिंग हार्मोन इंक्रीज करता है और ये एक्ट करता है एंटीरियर पिट्यूटरी ग्लैंड को और स्टिमुलेट करवाता है secretion of GNR, GnRH anterior pituitary gland के ऊपर आके एक्ट करता है और वहां से क्या चीज स्टिमुलेट करवा रहा है, वो कह रहा है जीएनआरएच एंटीरियर पिट्यूटरी को भाई रिलीज करो, क्या रिलीज करो, ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन और फॉलिक्यूलर स्टिमुलेटिंग हार्मोन, ठीक है। ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन क्या करेगा, एक्ट करेगा जाके लेडिग सेल्स पे, याद आया लेडिग सेल्स, सब पुराना ही है, और to secrete androgen, androgen stimulate करेगा spermatogenesis को। इधर आ जाए, अगर फॉलिकुलर स्टिमुलेटिंग हार्मोन एक्ट करेगा सर्टोली सेल्स को, जो कि हेल्प करता है स्पर्मियोजेनेसिस में, ठीक है ना। तो लास्ट स्टेप जो होता है स्पर्मियोजेनेसिस, उसके लिए फॉलिकुलर स्टिमुलेटिंग हार्मोन जरूरी है और ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन spermatogenesis को शुरुआत करने के लिए, शुरुआत तो हो, अंत फिर ये करवा देगा। क्लियर है? अगर रोल ऑफ हार्मोन आ जाए तो इस वाले चार्ट को बिल्कुल बना के आ जाइए, फुल मार्क्स मिलेंगे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। उसके अलावा थोड़ी सी ये बातें लिखेंगे। Once the degree of spermatogenesis required for male reproductive function has been achieved, ठीक है, क्या कह रहा है कि जो spermatogenesis, जो स्पर्म बनने थे वो बनने शुरू हो गए, है ना। बच्चा चौदह पंद्रह साल का, सोलह साल का स्पर्म बने उसकी बॉडी में, वैसे शादी तो हो नहीं रही उसकी अभी कि उसको आगे जाके क्वाइटस करना है, तो बन के तैयार हो गए, तो अचीव हो गया। वही कह रहा है once the degree of spermatogenesis, जितना स्पर्म बनना था वो बन के रेडी हो गया है, ठीक है, वो अचीव हो गया है। सस्टेंटुकुलर सेल्स यानी कि Sertoli cell release inhibin, inhibin मतलब इनहिबिन हार्मोन होता है जो रोकेगा, किसको रोकेगा, inhibit FSH, follicular stimulating hormone को रोक देगा ये, ठीक है ना। यानी कि पहले हार्मोन सिक्रीट करेंगे ये इनहिबिन, कौन सिक्रीट करेगा, सर्टोली सेल्स या सस्टेंटाकुलर सेल्स एक हार्मोन सिक्रीट करता है इनहिबिन, जो एफएसएच को जाकर के बोलेगा रुक जाओ अब, अब तुमको स्पर्मियोजेनेसिस करने की जरूरत नहीं है, ठीक है, ठीक है, उसको रोक देगा बाय the anterior pituitary. अच्छा, ये इनहिबिन आता कहां से है, फाइनली आता हमारे एंटीरियर पिट्यूटरी के द्वारा ही है, सॉरी जो एफएसएच है जो एंटीरियर पिट्यूटरी से निकल रहा है उसको ये रुकवा देगा कौन, इनहिबिन हार्मोन। क्लियर है। और अगर if spermatogenesis is proceeding too slowly, proceeding too slowly कह लो, बहुत धीमा बन रहा है या बहुत ज्यादा जरूरत है, है ना, यानी कि हम कह सकते हैं शादी हो गई है और बच-, कुछ जो कपल है वो बच्चों के लिए एफर्ट्स कर रहा है, तो ऑब्वियसली बात है उनके जो डेली लाइफ में सेक्सुअल एक्टिविटी इंक्रीज कर जाएंगी, स्पर्म का इजैकुलेशन बढ़ जाएगा। उस केस में अगर प्रोसेस जब स्लो पड़ती है तो जो less inhibin is release, inhibin less release होगा या ना के बराबर रिलीज होगा, जिससे कि क्या है एफएसएच अपना काम करता रहेगा और spermatogenesis होती रहेगी, which permits more FSH secretion and an increase rate of spermatogenesis. बात क्लियर होगी। इनहिबिन एफएसएच को रोकता है, लिख लेंगे इनहिबिन जाकर के इसको कट्टा मार दे रहा है, रुक जाओ, ठीक है ना। तो एक पार्ट होने से पूरा spermatogenesis नहीं हो पाएगा। तो रोल ऑफ हार्मोन क्लियर हो गया, स्ट्रक्चर ऑफ स्पर्म क्लियर हो गया, spermatogenesis प्रोसेस क्या स्टेप थे वो चार्ट के हिसाब से याद कर लेना, वो क्लियर हो गया। ये तीन पॉइंट इसके इंपॉर्टेंट होते हैं spermatogenesis के अंदर, क्योंकि spermatogenesis बोल दिया है उसके अंदर ये तीन स्टेप आते हैं, structure of sperm, spermatogenesis process और कौन से हार्मोन उसको कंट्रोल कर रहे हैं। ठीक है, क्लियर है। अब आते हैं oogenesis पे। ठीक है, मुंह धुल लो, ठीक है, अब माइंड फ्रेश है तो कॉपी पेन तो लेके बैठे हो ना, गुड। बहुत सारे टर्म्स आएंगे बेटा, फिर कह रहा हूं मैं, और वीडियो फिर कह रहा हूं कहीं पे लगता है कि ये चीज मिस हो गई है, भूल गए हैं, तो जा करके बैक में जा करके क्या करना है तुमको, वीडियो को देखना है, अदरवाइज चीजें वहां से समझ में आना बंद हो जाएंगी। और oogenesis थोड़ा सा और लेंथी प्रोसेस है। अब समझो कुछ बातें जो तुम लोगों को अभी तक नहीं पता होंगी oogenesis में, spermatogenesis के बारे में तो पता होंगी। अब oogenesis को समझते हैं। फॉर्मेशन ऑफ ओवम, ओवम कहां बनता है? ओवरी के अंदर। oogenesis कहां होती है? ओवरी के अंदर। The process of formation of mature female gamete, the process of formation of mature female gamete, एक मैच्योर फीमेल गैमेट का बनना is called oogenesis. ठीक है, इसे हम ओवम भी कहते हैं ना। Oogenesis is oogenesis initiated during embryonic development, very important. Oogenesis जब एक फीमेल बेबी पेट में होता है माँ के, तभी स्टार्ट हो जाता है। मेल के अंदर तो आफ्टर थर्टीन फोर्टीन ईयर्स के बाद स्टार्ट होता है, इसमें पेट के अंदर ही स्टार्ट हो जाता है। When a millions of gamete mother cell, यहां पर उगोनिया कहा गया, वहां पर स्पर्मेटोगोनिया था, याद रखेंगे। Gamete mother cell oogonia are formed within each fetal ovary, ये फीटल ओवरी में बनना स्टार्ट हो जाते हैं। No more oogonia are formed after birth, यही वजह होती है बेटा, अगर कुछ फीमेल्स में किसी वजह से ये उगोनिया नहीं बन पाते हैं और फीमेल का जन्म हो जाता है तो वो फ्यूचर में बच्चों को जन्म नहीं दे पाती है। तो क्योंकि no more oogonia are formed after birth, oogonia है ना, स्पर्मेटोगोनिया तो बनते हैं हमारे मेल के अंदर, लेकिन फीमेल्स के अंदर उगोनिया पैदा होने के बाद नहीं बनते हैं। आगे आते हैं, उगोनिया स्टार्ट डिवीजन, जब ओवरी बच्चा पेट में ही है फीमेल बेबी, तो उसके जो ओवरी में उगोनिया जो है वो डिवीजन स्टार्ट हो गया, डिवाइड करना स्टार्ट कर दिया है। और डिवाइड करते हुए जब वो प्रोफेज वन में आ जाता है, प्रोफेज वन याद है, मियोसिस की प्रोफेज वन, वहां पर आकर के टेम्परेली अरेस्ट, रुक जाएगा आकर के। डिवीजन स्टार्ट हुआ, प्रोफेज वन चल रही थी, चल रही थी, चल रही थी, वहीं पे रुक गया, अरेस्ट हो गया। अरेस्ट मतलब जम गया वहीं पर ही, उसके आगे नहीं बढ़ेगा। Of the meiotic division and known as primary oocyte. तो ध्यान रखेंगे प्राइमरी oocyte जो है वो कहां पर आके रुका हुआ है बेटा, प्रोफेज वन में आके रुका हुआ है। और ये प्राइमरी oocyte ही होते हैं जो क्या हो रहे हैं ड्यूरिंग दिस अरेस्टेड स्टेज। अब जो प्राइमरी oocyte हमारा हो गया है, मतलब प्रोफेज वन में आके रुक गया, यानी कि हमारा हम कह सकते हैं जो उगोनिया है वो प्राइमरी oocyte में कन्वर्ट हो गया, यानी कि प्रोफेज वन में रुका हुआ है। During this stage of development, each primary oocyte is surrounded by single layer of flat follicular cells. जो प्राइमरी oocyte है, सपोज एक एग्जांपल ले मान लो सेल है, इसके ऊपर ना एक सेल्स ऐसे करके सेल्स आकर के सराउंड करना स्टार्ट कर देते हैं, flat follicular cells, and the entire structure is called primordial follicle. और इस स्ट्रक्चर को हम लोग क्या बोल देते हैं, प्राइमोर्डियल फॉलिकल कह देते हैं। क्या कहते हैं, प्राइमोर्डियल फॉलिकल। ये टर्म्स याद रखेंगे, प्राइमोर्डियल फॉलिकल या प्राइमरी oocyte, ठीक है ना। यहीं से हमारी आगे कहानी स्टार्ट होगी। आगे आते हैं, primary oocyte surrounded by layer of granulosa cells and is called primary follicle, ठीक है। फिर आगे चल के क्या होता है, जब प्राइमरी oocyte होता है, जब फ्लैट फॉलिकुलर सेल्स ने सराउंड किया था तो उसे प्राइमोर्डियल सेल्स कहते हैं। जब उसको उसके ऊपर और सेल्स आते हैं और वो सेल्स कौन से हैं, ग्रेन्युलोसा सेल्स। जब ग्रेन्युलोसा सेल्स आकर के उसे कवर करते हैं तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, प्राइमरी फॉलिकल। याद रखेंगे बेटा, बहुत कंफ्यूजन रहता है बच्चों को प्राइमरी फॉलिकल में, प्राइमरी oocyte में, प्राइमोर्डियल फॉलिकल में। तो प्राइमोर्डियल फॉलिकल और प्राइमरी फॉलिकल में हल्का सा अंतर है। हम यूं कह सकते हैं कि इसके ऊपर ना और सारे सेल्स आ गए हैं, एक तरह से क्या आ गए हैं, ग्रेन्युलोसा सेल्स, ठीक है, ग्रेन्युलोसा सेल्स आ गए हैं और ये क्या बन गया है, प्राइमरी फॉलिकल बन गया है। अब बात समझो, एट बर्थ जब फीमेल बेबी पैदा होता है, अप्रोक्सीमेटली टू लाख से twenty lakh primary oocytes, primary oocytes remain in each ovary. दोनों ओवरी में लगभग दो लाख से बीस लाख प्राइमरी oocyte मौजूद होते हैं। पैदा होने के बाद उगोनिया तो बनेगा नहीं, यानी कि और प्राइमरी oocyte नहीं बन सकते, ठीक है। Of this about forty thousand are still present at puberty. फिर वो बेबी धीरे धीरे बड़ा होता है, बड़ा होता है और लड़की तेरह चौदह साल की जब पवर्टी पे आ जाती है, बहुत सारे प्राइमरी oocyte डीजनरेट हो जाते हैं, खत्म हो जाते हैं, केवल लगभग चालीस हजार तक ही बचे रह जाते हैं, ठीक है। And around four hundred will mature and ovulate during women's reproductive life time. और इन चालीस हजार में से भी लगभग सिर्फ चार सौ ही वो जब तेरह चौदह साल से ओवुलेट करना स्टार्ट करती है, मेंस्ट्रुअल पीरियड स्टार्ट होते हैं और पैंतालीस की एज तक आते आते लगभग चार सौ ओवरी ही होती हैं जो मैच्योर होकर के मतलब बाहर आ पाती हैं, अदरवाइज बाद बाकी क्या होती है, खत्म हो जाते हैं फिर, क्योंकि उसका मीनोपोज हो जाता है, डिजनरेट हो जाती है वो। तो ये स्टार्टिंग की कहानी समझ में आना है तुमको कि प्राइमरी oocyte ये कहानी बर्थ से पहले ही स्टार्ट हो गई है, ठीक है। अब oogenesis प्रोसेस, तो बेटा यहाँ पे ध्यान रखो, चाहे डायग्राम की हेल्प से तुम्हें समझाना पड़े, किसी की भी हेल्प से, जैसे प्राइमोर्डियल फॉलिकल है तो दिमाग में आना चाहिए प्राइमोर्डियल फॉलिकल, प्राइमरी oocyte, उसके ऊपर एक लेयर थी, उसको हम प्राइमरी फॉलिकल कहते हैं। ये थोड़ा सा रुक रुक करना, इसको याद करना पड़ेगा, अदरवाइज यहाँ बहुत ज्यादा कंफ्यूजन हो जाती है बच्चों को, ठीक है। तरीका समझ में आ गया, चले आगे। A few primordial follicle start to grow, कुछ प्राइमोर्डियल फॉलिकल ग्रो होना स्टार्ट करते हैं, डेवलपिंग इनटू प्राइमरी फॉलिकल, फिर वो किसमें बदल जाते हैं, प्राइमरी फॉलिकल में, ठीक है। तो प्राइमोर्डियल फॉलिकल्स किसमें बदल गए, प्राइमरी फॉलिकल्स में। इसको डायग्रामेटिकली दिखा सकते हो, ठीक है ना। ये ग्रेनुलोसा सेल्स हैं, इसके ऊपर जो ग्रेनुलोसा सेल्स है वो थोड़े से देखो बढ़ गए, यहाँ हल्के हल्के ग्रेनुलोसा सेल्स हैं और ये इसके ऊपर एक तरह की लेयर है। तो प्राइमोर्डियल फॉलिकल्स, उसके ऊपर क्या है, ग्रेन्युलोसा सेल्स की क्वांटिटी जैसी बढ़ जाती है प्राइमोर्डियल फॉलिकल के ऊपर, तो इसको हम लोग क्या बोल देते हैं, प्राइमरी फॉलिकल बोल देते हैं। तो क्या ध्यान रखना है, केवल ग्रेनुलोसा सेल्स यहाँ पे बहुत ही कम है, यहाँ बहुत ज्यादा। तो जब बहुत कम है स्टार्टिंग में, ना के बराबर लेयर है, तो उसे प्राइमरी फॉलिकल, प्राइमोर्डियल, और जब बहुत ज्यादा बढ़ गई है तो ये प्राइमरी फॉलिकल आ गया। प्राइमोर्डियल और प्राइमरी याद रखना। Each primary follicle consists of primary oocyte that is surrounded by granulosa cells. तो इसके अंदर क्या होता है, एक प्राइमरी oocyte होता है, ठीक है ना। तो क्या कह रहा है, ईच प्राइमरी फॉलिकल, जो प्राइमरी फॉलिकल है उसके अंदर एक प्राइमरी oocyte होता है ना। प्राइमरी oocyte तो पता ही है क्या है, प्राइमरी फॉलिकल के अंदर प्राइमरी oocyte होता है जो प्रोफेज वन में रुका हुआ है, ठीक है। यानी कि जो अंदर है मेरे पास, ये जो, आ, डिक्टेट करके लिखा हुआ है, इसको यहां पे लिख लोगे ऐसे काट करके, प्राइमरी oocyte, ठीक है ना। क्या लिख लोगे, primary oocyte. Okay. As the primary follicle grow, जैसे जैसे प्राइमरी फॉलिकल ये ग्रो करेगा, मैंने डायग्राम दिया बेटा, समझते चलना, जहां जहां मेरा हाथ और पेन रहेगा वहीं वहीं फोकस करना, अदरवाइज दिक्कत आएगा, ठीक है ना। अब सबसे पहले प्राइमोर्डियल फॉलिकल और प्राइमरी फॉलिकल याद हो गया, क्या डिफरेंस है? नहीं याद होगा तो पॉज करके फटाफट इसको समझ लो, आगे आते हैं क्योंकि बार बार मैं बोलूंगा नहीं। अब क्या है प्राइमरी फॉलिकल, इसको मैं, हाँ ठीक है, हम्म, क्या है प्राइमरी फॉलिकल ग्रोस, वो हल्का सा बड़ा होता है, it forms a clear glycoprotein layer called zona pellucida. Primary follicle थोड़ा सा और बड़ा होता है और इसके इर्द गिर्द एक लेयर तैयार हो जाती है जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, जोना पेल्यूसिडा। क्लियर हो गया। अगले स्टेप में आ गए, सबसे पहले ग्रेनुलोसा सेल्स, फिर ग्रेनुलोसा सेल्स के नीचे एक क्लियर लेयर हमको दिखाई देने लगती है जिसको हम लोग बोलते हैं जोना पेल्यूसिडा।
ये लेयर कहां पर है? Between primary oocyte, between primary oocyte and the granulosa cells. जो प्राइमरी oocyte, जो ये, ये ब्लू वाला पार्ट है प्राइमरी oocyte है, और जो ये जो देख रहे हो ये वाला पार्ट इस टाइप से, ये क्या है? ग्रेनुलोसा सेल्स है। इनके बीच में होती है क्या? जोना पेलुसिडा लेयर, ठीक है। In addition an organised layer called the theca folliculi also form outside. अब इसके जस्ट हल्का हल्का ना, ये देख रहे हो ये लेयर, ये हल्की हल्की, ये जो है ये थेका, थेका फॉलिकल, ये एक और लेयर इसके ऊपर बनना स्टार्ट हो जाती है, इसको हम लोग क्या बोलते हैं? थेका फॉलिकुलाई। अब विद काउंट, कंटिन्यूइंग मैच्योरेशन, लगातार ये क्या हो रहा है? ग्रो कर रहा है। अब प्राइमरी फॉलिकल, ठीक है, डेवलपिंग इनटू सेकेंडरी फॉलिकल, ये किसमें बदल गया? Secondary follicle. क्या पहचान है सेकेंडरी फॉलिकल की? इन सेकेंडरी फॉलिकल। तो प्राइमोर्डियल फॉलिकल और प्राइमरी फॉलिकल में क्या डिफरेंस है? जोना पेलिसोडा लेयर का ग्रेनुलोसा सेल्स बहुत ज्यादा हो गए हैं। अब प्राइमरी से सेकेंडरी में आ रहे हैं तो क्या डिफरेंस है? ये डिफरेंस है, in secondary follicle the theca differentiate into two layer. जो थेका होती है ना, ये आउटर लेयर है, ये टू लेयर्स में, एक ये और एक ये, दो लेयर्स में कन्वर्ट हो जाती है। The theca interna, a highly vascularized internal layer of cuboidal secretory cells that secrete estrogens. बेटा मार्क करेंगे ये ईस्ट्रोजेंस कौन सिक्रीट कर रहा है? थेका इंटरना या थेका, थेका जो लेयर है। Now the theca externa, जो बाहर की लेयर है theca externa, and outer layer of stroma cells and collagen fibre. ये सिंपल लेयर है कोलेजन फाइबर की, इससे मतलब नहीं है। ईस्ट्रोजन सिक्रीट किया जा रहा है, ईस्ट्रोजन का सिक्रीशन स्टार्ट हो चुका है थेका सेल्स के द्वारा। अब हम लोग क्या हो गया है, सेकेंडरी फॉलिकल क्लियर हो गया। बेटा मैंने कहा ना यहाँ पे प्राइमरी सेकेंडरी, ये बड़ा दिक्कत करेगा, प्राइमरी oocyte प्राइमरी फॉलिकल, ये कंफ्यूजन होना स्टार्ट हो जाता है। बहुत वीडियो अगर जहां लगे वहां पॉज करके कायदे से समझना, वरना कंफ्यूजन हो जाएगा बहुत ज्यादा। इसके बाद इन एडिशन, इसके अलावा the granulosa cells begin to secrete follicular fluid. जो ग्रेनुलोसा सेल्स है ना, वो फॉलिकुलर फ्लूइड, एक तरह का फ्लूइड होता है, सिक्रीट करना शुरू कर देता है, which build up in the cavity. अब क्या है, इसकी जो कैविटी है अंदर, ठीक है, वहां पर बिल्डअप होना स्टार्ट हो गया है, कॉल्ड एंट्रम। अभी हम देखेंगे एक्चुअली वो यहाँ पर फॉलिकुलर वाला पार्ट हो चुका है। साथ साथ में ना एक कैविटी डेवलप हो जाती है अंदर। क्या डेवलप हो जाती है, ये एंट्रम देख रहे हो, एक कैविटी डेवलप हो गई है। इस कैविटी के अंदर जो है फ्लूइड भरना स्टार्ट हो जाता है। मतलब अगली स्टेज में क्या होगा, ये एक और लेयर ऐसी बन जाती है इस टाइप से, ठीक है। तो यहां पर एक कैविटी है, एक और लेयर ऐसी बन जाती है, ठीक है ना, और यहां पर एक कैविटी क्रिएट हो जाती है। और वो कैविटी में क्या हो रहा है, granulosa cells begin to secrete follicular fluid. अच्छा, जब कैविटी बनती है वो पहचान होती है किसकी, ग्राफियन फॉलिकल की, ठीक है। ग्राफियन फॉलिकल जब बनेगा, जब यहाँ पे कैविटी बनना स्टार्ट हो जाती है तो वो ग्राफियन फॉलिकल यानी कि कन्वर्ट होना स्टार्ट हो रहा है।
तो granulosa cells begin to secrete follicular fluid which build up in the cavity called antrum in the center of the secondary follicle. The innermost layer of granulosa cells become firmly attached to the zona pellucida and is now called the corona radiata. अब आगे आते हैं हम लोग, ठीक है, ठीक है। जो जोना पेलुसिडा क्या बोल रहा है, the innermost layers of granulosa source uh, cells become firmly attached to zona pellucida and is now called corona radiata. जो ग्रेनुलोसा लेयर का इनरमोस्ट सेल्स हैं वो किससे अटैच हैं? जोना पेलुसिडा से। तो आओ देखें जरा, डायग्राम समझ में आ रहा हो। हम्म, हम्म, हम्म। समझते हैं। देखो जोना पेलुसिडा उसके ऊपर की लेयर, और उस पर क्या था, ग्रेनुलोसा सेल्स, ठीक है। ये लेयर्स क्या हैं, ये देखो ये ग्रीन वाले क्या हैं, ग्रेनुलोसा सेल्स हो गए। ये वाला क्या है, जोना पेलुसिडा। और क्या बोल रहा है साफ साफ, जो inner most layer of granulosa cells, granulosa cells की जो इनर मोस्ट लेयर है, ये सबसे अंदर की जो लेयर है, ठीक है ना, वो क्या है, become firmly attach to zona pellucida. वो किससे जुड़ी हुई है, जोना पेलुसिडा से। ये यहां पर हम कह सकते हैं, यहां पर ये फर्मली अटैच हो जाती है यहां पर आकर के, ठीक है ना। तो उसको हम लोग फिर यहां पर क्या कहते हैं, एक तरह से उसका नाम क्या कहते हैं, कोरोना रेडिएटा आ जाता है। उसका नाम क्या आ गया है, कोरोना रेडिएटा, ठीक है। तो कोरोना रेडिएटा किसका नाम है, क्लियर हो गया। आगे आते हैं। तो यहां पे थोड़ा सा मैंने इसको दिखाने की कोशिश की है। अच्छा ये अभी एक अलग पार्ट आएगा। अब को, हमारा कोरोना रेडिएटा बन चुका है, ठीक है, जोना पेलुसिडा क्लियर है। The secondary follicle eventually become larger, जो सेकेंडरी फॉलिकल होता है धीरे से बड़ा होता है, turning into mature Graafian follicle. जो कैविटी बनना स्टार्ट हो जाती है धीरे धीरे वो कैविटी और बड़ी हो जाती है, और जब पूरी कंप्लीट हो जाती है, एक कैविटी अच्छी खासी दिखाई देने लग जाएगी, तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, ग्राफियन फॉलिकल। जो ग्राफियन फॉलिकल होता है उसके अंदर हमको एंट्रम, ये कैविटी हमें अच्छी खासी दिखाई देती है। क्लियर है, बात समझ में आ रही है? ठीक है, आगे आते हैं। Okay, while in Graafian follicle and just before ovulation, जब ये ग्राफियन फॉलिकल स्टेज में है और ओव्यूलेशन से जस्ट पहले, ओव्यूलेशन मतलब वो बाहर निकलेगा, किससे, ओवरी से बाहर आएगा। Just before ovulation the diploid primary oocyte complete meiosis one, जो मियोसिस वन की स्टेज होती है वो यहां पर कंप्लीट हो जाती है। यानी कि जो मेरे पास ऊसाइट है इसके अंदर मियोसिस वन कंप्लीट हो जाती है और हम लोग यहाँ देख सकते हैं ये जो बड़ा वाला पार्ट है, ठीक है, this is secondary oocyte. Primary oocyte से किसमें बदल गया अभी है, सेकेंडरी oocyte में। और ये जो छोटा वाला पार्ट है this is your polar body. दो सेल्स में बदल रहा था हमारा स्पर्मेटोसाइट में, spermatogenesis में भी, यहाँ पे भी दो सेल्स में टूटा है, पोलर बॉडी और सेकेंडरी oocyte. पोलर बॉडी हमारी बेकार होती है और डिजनरेट हो जाती है, मेन हमारा सेकेंडरी oocyte बचा रह जाता है जो कि क्या होता है, निकल के बाहर आता है, ठीक है। तो कह रहा है वाइल इन ग्राफियन फॉलिकल, जब ये ग्राफियन फॉलिकल स्टेज में होता है जस्ट बिफोर ओव्यूलेशन, ओव्यूलेशन होने से जस्ट पहले, ठीक है ना, मियोसिस वन पूरी कंप्लीट हो जाती है, producing two haploid N cells. यानी कि अब ये जो सेकेंडरी oocyte है ये कैसा है, ये two haploid N cells of unequal size, एक छोटा एक बड़ा, साइज बराबर नहीं है, ईच विद 23 क्रोमोसोम। इसके पास भी 23 क्रोमोसोम है, इसके पास भी 23 क्रोमोसोम है। अगर कोई पूछ ले पोलर बॉडी में क्रोमोसोम्स होते हैं तो यस, उसके पास 23 क्रोमोसोम्स होते हैं। तो smaller cell produced by meiosis one called first polar body, जो छोटा सेल बनता है उसको हम लोग क्या बोलते हैं, फर्स्ट पोलर बॉडी कहते हैं। Is essentially a packet of discharge nuclear material, जो न्यूक्लियर मटेरियल के एक तरह से बेकार की चीजें होती हैं वो सब उसके अंदर भर जाती हैं। The larger cell known as secondary oocyte receive most of the cytoplasm, और इसके अंदर काफी ज्यादा मात्रा में साइटोप्लाज्म रहता है जिसकी वजह से इसका साइज बड़ा होता है। बात समझ में हो रहा है, समझ में आ रही है, ठीक है। Once secondary oocyte is form, जैसे ही सेकेंडरी oocyte बन जाएगा, इट बिगिंस मियोसिस टू, ये मियोसिस टू इसके अंदर स्टार्ट हो जाती है, but then stops in metaphase, और फिर से मेटाफेज में आके रुक जाता है। अब यहाँ पे उन बच्चों को बहुत ज्यादा दिक्कत आने वाली है जिनको माइटोसिस मियोसिस क्लियर नहीं है। बेटा मैं फिर कहूंगा कोई छोटा सा वीडियो देख लेना मियोसिस का, जिसमें माइटोसिस मियोसिस दस से पंद्रह मिनट के अंदर समझा दी गई हो, अदरवाइज दिक्कत आएगी थोड़ी सी, ठीक है ना। तो ये मेटाफेज स्टेज में आके रुक जाता है। The mature Graafian follicle soon rupture, जैसे ही स्टेज में आकर रुकता है उसके बाद बहुत जल्दी जो ग्राफियन फॉलिकल है वो रप्चर होता है, फूट जाता है, टूट जाता है, and release its secondary oocyte, a process known as ovulation. और सेकेंडरी oocyte को कहां निकाल देता है, ओवरी से बाहर निकाल देता है, ठीक है ना। तो देखो जरा यहां पे समझते हैं हम लोग। देखो ये हमारे पास क्या है, दिस इज द ओवरी, ठीक है ना, दिस इज द ओवरी। और किस तरह से हार्मोन्स, ये इंपॉर्टेंट है यहां पर, ठीक है। जब ये यहां पर क्या हो गया मेरे पास, मियोसिस हो गई है, मियोसिस वन हो गई है, पोलर बॉडी बन चुकी है, सेकेंडरी oocyte बन चुका है, ठीक है ना। तो हो क्या रहा है, पहला स्टेज में क्या, high level of oestrogen, oestrogen कौन बना रहा था, थेका सेल्स बना रहा था, याद आया, from almost mature follicle stimulate release of more G N R H and L H. जो ईस्ट्रोजन होते हैं वो क्या करते हैं, जी एन आर एच और एल एच को और ज्यादा बॉडी से रिलीज करवाते हैं हाइपोथैलेमस से। स्टेप टू, जो जी एन आर एच है प्रमोट करता है release of follicular stimulating hormone और ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन, इसने इसको रिलीज करवाया, ठीक है।
LH surge bring about ovulation. जब एलएच सर्ज, सर्ज मतलब जो ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन बढ़ जाता है उसकी वजह से ही क्या हो रहा है, ये ओवुलेशन हो रहा है। तो ओवरी का एक तरफ से क्या होता है, रप्चर होती है, टूट जाता है, और ये जो सेकेंडरी oocyte है ये क्या होता है, बाहर आ जाता है, ठीक है ना, ये क्या होता है, बाहर आ जाता है। इसका अगर मैं एक और डायग्राम दिखाऊं तुम लोगों को तो कुछ देखो, ये देखो ओवरी का कंप्लीट डायग्राम, ये हाइलम वाला पार्ट है अगर याद हो, ठीक है ना, ये प्राइमरी फॉलिकल, ठीक है, देन सेकेंडरी फॉलिकल, ये इसकी जो लेयर होती है ओवरी की, ओवेरियन मेसोथेलियम, ये ट्यूनिका एल्बुजिनिया हो गया, ओवेरियन कोर्टेक्स, खैर ओवरी की बातें हो रही हैं। ये मेरा मैच्योर ग्राफियन फॉलिकल आ गया, फिर ये फूटा और ये ओवम फाइनली जो एग है वो मेरा क्या हो गया, बाहर आ गया, ठीक है, यानी कि सेकेंडरी oocyte मेरा बाहर आ गया। फिर जो बचा हुआ पार्ट होता है ग्राफियन फॉलिकल, ये किसमें बदल जाता है, आगे जाकर के हम देखते हैं एक खास तरह के स्ट्रक्चर में बदलता है जिसको हम लोग क्या कहते हैं, कॉर्पस ल्यूटियम कहते हैं। अच्छा, यहाँ पे जो रप्चर हुआ उसकी वजह से कुछ ब्लड क्लॉट कई बार इसके अंदर रहता है, तो उसके बारे में जिक्र करेंगे। फिर ये कॉर्पस ल्यूटियम अगर आगे पढ़ेंगे कि कब ये बना रहता है और कब ये डीजनरेट हो जाएगा, किन कंडीशन में ये अपने आप को स्ट्रॉन्ग कर लेता है, किन कंडीशन में ये अपने आप को डीजनरेट करेगा, ठीक है ना। यही कॉर्पस ल्यूटियम आखिरी में जाकर के क्या बन जाता है, कॉर्पस एल्बिकेंस बन जाता है और डीजनरेट होकर खत्म हो जाता है। तो ये कुछ ओवरी वाली प्रोसेस है, तो इसको मैं वापस चलता हूं जरा। उम्मीद कर रहा हूं चीज समझ में आ रही होगी, थोड़ी सी कॉम्प्लिकेट है, बाद में इसकी समरी भी है मेरे पास, ठीक है ना, समरी बताऊंगा फिर मैं बाद में। तो बात समझ में आ गई, ग्राफियन फॉलिकल रप्चर हो जाता है, ये ग्राफियन फॉलिकल है मेरे पास, ये पूरा जो क्या है ग्राफियन फॉलिकल था, रप्चर हुआ, सेकेंडरी oocyte बाहर आ गया। Role of hormones in ovulation, hormones का रोल देख लिया हम लोगों ने, क्या क्या हुआ, कौन बढ़ा, किसने किसको क्या कहा। फिर एलएच ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन का मेन रोल होता है, वो क्या होता है, बढ़ जाता है बहुत ज्यादा, जिसकी वजह से ये रप्चर हो जाता है। आगे आते हैं एट ओवुलेशन, जिस समय ओवुलेशन हुआ, the secondary oocyte is expelled, expelled मतलब बाहर फेंका गया, into the fallopian tube, fallopian tube में फेंक दिया जाता है, with the first polar body and corona radiata. Corona radiata भी होता है उसके साथ में, जो उसकी आउटर लेयर होती है, ठीक है, और फर्स्ट पोलर बॉडी, ये सब चीजें, मतलब कोरोना रेडिएटा उसके ऊपर की लेयर थी ना, उसके साथ उसको क्या कर दिया जाता है, बाहर की तरफ फेंक दिया जाता है। तो हम लोग देख सकते हैं यहाँ पर, ओके, यहाँ थोड़ा सा डायग्राम जो है, ठीक है, एक्चुअल में क्या है, ग्रैनुलोसा सेल से उसके कॉम्बुलस ओफरस सेल, एक और टाइप के सेल दे दिए हैं उसी वैरायटी में, थोड़ा सा और एडवांस स्टेज बता दी गई है यहाँ पर। तो ये जो सेल्स हैं अंदर वाले जो इससे चिपके हुए हैं, जोना पेलुसिडा, बता दूं मैं ये क्योंकि ठीक है ना, this is the zona pellucida, और इससे जो लगे हुए सेल्स होते हैं these are corona radiata, इससे जो अटैच सेल है, ठीक है। तो ये पूरा स्ट्रक्चर हम कह सकते हैं, इतना ये पूरा स्ट्रक्चर इतना ये बाहर की तरफ निकल के आ जाता है, ठीक है। तो जो एक्सपेल्ड हुआ है, यानी कि एक्सपेल मतलब ओवरी से जो बाहर निकला है सेकेंडरी oocyte, उसमें क्या-क्या चीजें मौजूद हैं, पोलर बॉडी, ठीक है, और corona radiata. Secondary oocyte, polar body और कोरोना रेडिएटा के साथ वो क्या आ गया, बाहर आ गया। क्लियर है? वीडियो को चाहो तो पॉज कर सकते हो, स्लो मोड इसका जो चलने का प्रोसेस होता है उसको स्लो कर सकते हो। बेटा यहाँ पे टर्म्स आएंगी, थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड है, समझना पड़ेगा। समरी दे दूंगा बाद में, समरी भी लेकिन तभी समझ में आएगी जब ये समझ में आएगा। If fertilization does not occur, अब देखो कहानी यहाँ पे आती है, यहाँ से स्टार्ट होती है। अब हमारा ओव्यूलेशन हो गया, ओवम बाहर आ गया फैलोपियन ट्यूब में। यही चीज है, अगर तुम लोगों को याद हो जो, आ, इसमें हम आगे पढ़ेंगे कॉन्ट्रासेप्शन मेथड में कि ओवम अब आया फैलोपियन ट्यूब में, तो अब प्रेगनेंसी के चांस है। जब तक ओवम ही नहीं आया था, जो हम अभी पढ़ेंगे मेंस्ट्रुएशन वाले फेज, जब मेंस्ट्रुएशन साइकिल पढ़ेंगे तो स्टार्टिंग के दस बारह दिन जो होते हैं उसमें ओवम होता ही नहीं है। जब ओवम है ही नहीं तो प्रेगनेंसी के चांस होते ही नहीं है, ठीक है। कॉन्ट्रासेप्शन मेथड वाला टॉपिक जब आएगा, ठीक है, I think second year में, तब हम उसको समझेंगे डिटेल में। If fertilization does not occur the cells degenerate, अगर फर्टिलाइजेशन नहीं होगा तो सेल्स क्या कर जाएंगे, डीजनरेट मतलब टूट फूट के खत्म हो जाएंगे। If sperms are present in the uterine, और अगर स्पर्म मौजूद है यूट्रिन ट्यूब में यानी कि फैलोपियन ट्यूब में, and penetrates the secondary oocyte, और सेकेंडरी oocyte जो ये बाहर आया है उसको पेनिट्रेट कर देता है, उसको छेद करके अंदर चला जाता है, उसी कंडीशन में अगर वो उसे पेनिट्रेट करता है तो ही मियोसिस टू रिज्यूम हो जाएगी, जो मेरी यहां पर कहां रुक गई थी आकर के, मेटाफेज में आकर के जो रुक गया था, ये याद आया, ठीक है, मेटाफेज में जो आकर रुक गया था, फिर ये मियोसिस रिज्यूम हो जाएगी, वापस से स्टार्ट हो जाएगी अगर स्पर्म उसको फर्टिलाइज करता है तो। वो जो स्पर्म उसको भेज रहा है ओवम को जाके पेनिट्रेट कर रहा है, वो प्रोसेस कहलाती है fertilization. The secondary oocyte split, अब सेकेंडरी oocyte है ना, क्या करेगा, टूटेगा इनटू टू हैप्लॉइड सेल्स, वापस से दो हैप्लॉइड सेल में टूटेगा, अगेन ऑफ अनइक्वल साइज, वापस से अनइक्वल साइज में होगा, ठीक है। यानी कि इसको थोड़ा समझा दूं मैं अगर, तो देखो पहले क्या था, ये टू एन था, ये ब्रेक हुआ, एक छोटा और एक बड़ा, ठीक है ना। तो एक्चुअल में अगर प्रॉपर होता, ये वाला सेल भी होता तो इसके भी आगे दो सेल्स बनते, इसके भी आगे दो सेल्स बनते, बट ये वाला पार्ट जो था पोलर बॉडी है ना, फर्स्ट पोलर बॉडी, ये तो क्या हो जाती है, डिजनरेट हो जाती है। केवल मेरे पास क्या बचा रह गया है, सेकेंडरी oocyte, ठीक है ना। फिर वापस से इसमें मियोसिस स्टार्ट होता है और ये अब क्या साधारण माइटोसिस होती है, अगेन एक छोटा बनता है और एक बड़ा बनता है। ये वाला फिर से क्या हो जाएगा, डिजनरेट हो जाएगा। This is the second polar body, ठीक है ना। और ये जो फाइनली निकल के आता है इसको हम लोग क्या बोलते हैं, ओवम या एग बोलते हैं। This is the final.
तो क्या कह रहा था सेकेंडरी oocyte, ये जो सेकेंडरी oocyte है समझते हैं ना, स्प्लिट टूटता है इनटू टू हैप्लॉइड सेल। वापस है सेल्स कैसे हैं, हैप्लॉइड हैं। अगेन ऑफ अनइक्वल साइज, छोटे बड़े साइज अनइक्वल होता है। The larger cell is the ovum, जो बड़ा सेल होता है ओवम। अब जाकर के ओवम बना, जो ओव्यूलेशन होता है उसको हम ओवम बोल देते हैं, बट प्रॉपर जो ओवम है, जो एग है वो ये है, ठीक है ना, और मैच्योर एग कहा जाएगा इसे। The smaller one is the second polar body, ये सेकंड पोलर बॉडी होती है। The nuclei of the sperm cells and the ovum then unite forming diploid zygote. अब जो स्पर्म अंदर घुस गया था वो जाकर के इससे मिल जाएगा और अल्टीमेटली क्या बनेगा, जाइगोट बन जाता है जाकर के, है ना। स्पर्म और ओवम मिलकर क्या बनाते हैं, जाइगोट। तो बेटा ये वाला पॉइंट इंपॉर्टेंट है, ठीक है, ये प्रोसेस कहां से क्या हो रहा है ये समझना है। बात समझ में आई, ठीक है। तो ये सारी कहानी है। अगर फर्टिलाइजेशन हो जा रहा था, ओवम बनता, तो ये जो था हमारा कॉर्पस ल्यूटियम ये बना रहता, ये कॉर्पस एल्बिकन्स में कन्वर्ट नहीं होता। अब क्योंकि फर्टिलाइजेशन नहीं हुआ है तो ये इसमें कन्वर्ट हो जाता है। अब अगर समरी की बात करूं, जिसका तुम लोग बहुत देर से इंतजार करोगे, सर छोटा सा बता दो, तो छोटा सा बेटा तभी समझ में आएगा। और जिन लोगों की रटने की कैपेसिटी बहुत जबरदस्त है तो भी, लेकिन हाँ जो ऊपर बता दिया बेटा वहां से अगर वन मार्क्स क्वेश्चन फंसा फिर दिक्कत आएगी। तो समरी समझ लो, वेरी सिंपल। क्या लिखोगे, प्राइमोर्डियल फॉलिकल, इसके अंदर क्या होता है, प्राइमरी oocyte होता है। कौन घेरता है इसके चारों तरफ, ग्रैनुलोसा सेल्स घेरते हैं। क्या बन जाता है, प्राइमरी फॉलिकल। और ज्यादा ग्रैनुलोसा सेल्स आते हैं और साथ साथ में थेका सेल आ गया, याद आ रहा है, किसमें बदल गया, सेकेंडरी फॉलिकल में। सेकेंडरी फॉलिकल ट्रांसफॉर्म हो जाता है टर्सरी फॉलिकल में। कैसे पता चलता है टर्सरी फॉलिकल, उसके अंदर मैंने बताया था ना कैविटी आ जाती है, जो ऊपर मैंने पार्ट लिखा नहीं है उसमें, सेकेंडरी फॉलिकल, उसमें क्या आ गया कैविटी, इसको हम एंट्रम कहते हैं। इस टर्सरी फॉलिकल में पहला मियोटिक डिवीजन होता है जो कि अनइक्वल साइज का होता है इनसाइड टर्सरी फॉलिकल, यानी कि फर्स्ट पोलर बॉडी और सेकेंडरी oocyte बनके तैयार हो गया। टर्सरी फॉलिकल <clears throat> जिसके अंदर मियोसिस हो चुकी है, ये कन्वर्ट हो जाता है ग्राफियन फॉलिकल में फाइनली, ग्राफियन फॉलिकल, ठीक है ना। तो रप्चर कौन होता है, Graafian follicle soon ruptures, ultimately Graafian follicle फूट जाता है, रप्चर हो जाता है और secondary oocyte ovum with polar body release, ठीक है ना, उसको भी ओवम बोल देते हैं, बट एक्चुअल में जो एग होता है वो ये वाला होता है, ठीक है। सेकेंडरी oocyte या ओवम रिलीज हो जाता है पोलर बॉडी से, यहाँ पे ओवम ना यूज करना ज्यादा बेटर रहेगा, ठीक है। फिर मियोसिस, यहां तक कहानी वैसे कायदे में खत्म होगी। अब meiosis two occurs in fallopian tube after fertilization, यानी कि अगर शादी हो गई है फीमेल की और फर्टिलाइजेशन हो रहा है तो ही ये वाला स्टेप आएगा, यानी कि सेकंड पोलर बॉडी और ओवम बनेगा, ठीक है, फर्टिलाइजेशन होने के बाद। और इस ओवम से कौन मिल जाता है साथ में, स्पर्म मिल जाएगा इसके साथ जाकर के, और फाइनली हमको क्या दे देगा, जायगोट दे देगा। बट हमारा कहानी क्या है, oogenesis. तो oogenesis यहां तक कहानी कायदे में खत्म हो जाती है, लेकिन यार स्टेप भी तुमको लिखना है कि अगर फर्टिलाइजेशन होता है तो सेकंड मियोसिस होगी और हमारा ओवम बन जाता है। तो ये पूरा जो ऊपर बताया मैंने, ठीक है, इसको अब कुछ बच्चों को बड़ा इजी लग रहा होगा, इसको अगर मैं डायरेक्ट बता देता तो समझ में नहीं आता कि यार ये क्या क्या है सर, थेका है का ये क्या है ये, ठीक है। फिर से थोड़ा सा रिपीट करेंगे इसे आराम से, ठीक है, क्योंकि थोड़ा सा बेटा है इसके अंदर वर्ड्स हैं बहुत सारे और इसके बहुत सारे वर्ड्स वगैरह कुछ चीज़ें हैं जो हम लोग जब मेंस्ट्रुअल साइकिल पढ़ेंगे तब, क्योंकि हमको थोड़ा सा यहाँ पे बता रहा हूँ थोड़ा सा क्लियरिटी होनी चाहिए, ठीक है। इसको बहुत सिंपल इस तरह समरी बनाकर ख़त्म कर सकता था मैं, बट नहीं, समरी बना के ख़त्म कर दूंगा तो फिर वन मार्क्स क्वेश्चन और थोड़ी डिटेलिंग वाला पार्ट जो आएगा, एज अ फार्मासिस्ट तुमको नॉलेज ही नहीं होगी चीज़ों की, ठीक है, तो फिर दिक्कत रहेगी। अब हार्मोनल रेगुलेशन की बात करें तो FSH stimulate follicular growth and oocyte maturation, ठीक है। जो फॉलिकुलर स्टिमुलेटिंग हार्मोन है वो फॉलिकुलर ग्रोथ, फॉलिकल्स वही जो हम कह सकते हैं जो सबसे छोटे सेल्स होते हैं जो फाइनली हमारा ओवम बदलेंगे, उनकी ग्रोथ और oocyte के मैच्योरेशन की oocyte मैच्योर हो जाए। The granulosa cells of the developing follicle also release hormone named estrogen, देखा था हमने, ठीक है ना, वहां पे मैंने थेका सेल्स लिखा हुआ है, ठीक है। तो जो ग्रेनुलोसा सेल्स होते हैं किसके, डेवलपिंग फॉलिकल्स के, क्या रिलीज कर रहे हैं, ईस्ट्रोजन रिलीज कर रहे हैं। When the level of estrogen and LH become very high, जब ईस्ट्रोजन और एलएच का लेवल बहुत ज्यादा हाई होता है, ग्राफियन फॉलिकल रप्चर होता है, टूट जाता है and release the egg by the process of ovulation. तो यहां पर किसका लेवल आ गया, एलएच, वहां पे बताया था मैंने ईस्ट्रोजन, दो का नाम आएगा तो ईस्ट्रोजन, सिंगल नाम आएगा तो ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन का लेवल बहुत ज्यादा बढ़ जाता है, जिसकी वजह से ग्राफियन फॉलिकल रप्चर होता है और ओव्यूलेशन हो जाता है। क्लियर है बातें? ओके, तो ये लेक्चर हमारा खत्म हो जाता है। थोड़ा सा समझने वाला था, टर्म्स थे बहुत सारे, समझाने की वजह से पूरी कोशिश की है मैंने, ठीक है। रिपीट करना थोड़ा सा इसको अगर अच्छे से क्लियर नहीं हुआ है, क्योंकि एक बार में शायद क्लियर ना हो पाया हो, क्योंकि बहुत सारे टर्म्स हैं। जिन बच्चों, जो बच्चों ने प्रॉपर पहला लेक्चर पढ़ लिया है या थोड़ा बहुत भी नॉलेज रखते हैं तो उनको एक ही बार में ये क्लियर हो गया होगा, ठीक है ना। बात बाकी पीडीएफ का लिंक लेक्चर के डिस्क्रिप्शन में रहेगा, ये मेरा नंबर है, कोई प्रॉब्लम आती है तो ऐप का इस्तेमाल कर सकते हो, ठीक है। बहुत सारी फैसिलिटीज मिलती है यहाँ पर ऐप पर, और सबसे जरूरी चीज जो करनी है, रिवाइज करना है, पढ़ना है। Okay, all the best.